नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो हाल ही में UN की जनरल असेंबली में एक नया रेजोल्यूशन पेश किया गया जिसमें कि veto power में कुछ बदलाव लाने की बात करी गई। Now obviously ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन India ने इस रेजोल्यूशन को यहाँ पे कॉल आउट किया है। कॉल आउट करने का मतलब India ने इस रेजोल्यूशन के ऊपर ऑब्जेक्शन पेश किया है, आपत्ति जताई है, ये कहते हुए कि जो रेजोल्यूशन आप लोग लेकर आए हैं ये काफी नहीं है। This is only a piecemeal initiative, ये एक कंप्लीट रेजोल्यूशन नहीं है, कंप्लीट चेंज नहीं है। और इसीलिए India ने यहां पे इस रेजोल्यूशन को कॉल आउट करते हुए कई सारे पश्चिमी देश, विशेष रूप से जो हमारे पी फाइव मेंबर्स हैं, इनकी काफी आलोचना करी है UN के अंदर। और साथ ही में इन्होंने ये भी कहा है कि हमें असल में veto power में बड़े बदलावों की आवश्यकता है। आपके सामने है इकोनॉमिक टाइम्स की ये वाली खबर, आज से लगभग चार दिन पहले ये खबर सामने आई। India calls out the UNGA resolution on veto powers. सबसे पहले तो आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा कि असल में जो रेजोल्यूशन था veto powers को लेकर वो क्या पेश किया गया था और कौन सी कंट्रीज ने इसको सपोर्ट किया है। Then discuss करेंगे कि India ने यहां पर जो आपत्तियां जताई हैं उनके पीछे के कारण क्या है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app, जहां पर आप हमारी Special Classes को भी जाकर के देख सकते हैं। राइट, तो सबसे पहले आपको बता दूं कि यहां पर जो रेजोल्यूशन बेसिकली पेश किया गया वो इस वजह से पेश किया गया था कि जो हमारे पी फाइव मेंबर्स हैं, यानी कि पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, उनके पास जो veto power उनको सौंपी गई है उनको बताना पड़ेगा कि असल में वो अपनी veto power का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं। अभी तक क्या था कि veto power का जो इस्तेमाल था, अगर आपको मालूम होगा, it was discretionary in nature, यानी कि मेरी मर्जी है, मैं कभी भी इसका इस्तेमाल कर सकता हूं और आपको बिना बताए कि मैं क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं मैं तब भी कर सकता हूं। लेकिन UN ने कहा है कि अब आप ऐसा नहीं कर पाएंगे, आपको जो है बताना पड़ेगा, जस्टिफाई करना पड़ेगा कि आप अगर veto power का इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं। ये आप यहां पे खबर देख सकते हैं, फ्रांस 24 की है, UN raises bar for using the Security Council veto. और यहां पर आप देखेंगे ये जो नया रिफॉर्म है इसका मतलब क्या होगा। इसका मतलब केवल इतना होगा कि जो veto होल्डर्स हैं, which are USA, China, Russia, France and Britain, जो कि अगेन पांच परमानेंट मेंबर्स हैं यूएनएससी के, they are, they will be paying a high political price when they use the veto to strike down a Security Council resolution. और ये वाला जो रिफॉर्म था, वेरी वेरी इंटरेस्टिंगली इसको दोस्तों पेश करवाया गया था यूरोप की एक बहुत ही छोटी सी कंट्री है जिसका नाम है लाइकेंस्टाइन। आप यहां पे देख सकते होंगे ये छोटी सी कंट्री यहां पे लाई करती है एंड ये जो कंट्री है this lies basically between two major countries, Switzerland और ऑस्ट्रिया के बीच में लाई करती है। छोटा सा ये ब्लू कलर का डॉट अगर आप देख पा रहे होंगे, ये वाला डॉट है जो कि लाइकेंस्टाइन को रिप्रेजेंट करता है। सो पेश लाइकेंस्टाइन ने किया था, लेकिन उसके बाद इसको सौ और कंट्रीज के द्वारा सपोर्ट किया गया था, which included United States, Britain and France. Interestingly China एवं रशिया के द्वारा इस स्पॉन्सर को यहां पे सपोर्ट नहीं किया गया था। Now India के द्वारा जो प्रक्रिया इस स्पॉन्सर को, इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन को लेकर करी गई है वो हमारे लिए काफी रेलेवेंट है। सबसे पहले तो India ने इस रेजोल्यूशन को कॉल आउट किया। कॉल आउट में इन्होंने आपत्ति जताई है, लेकिन ऐसा नहीं कि कंप्लीट ऑब्जेक्शन है। इन्होंने बोला है कि ठीक है, जो आप लोग कर रहे हैं हम लोग उससे बहुत ज्यादा जो है उस चीज के खिलाफ नहीं है, लेकिन इन्होंने कहा कि हमें यहाँ पे बड़े बदलावों की आवश्यकता है। देखिए, india के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट्स पढ़ने वाला हूं आपके सामने। India underlined that although it supports an initiative which furthers the objective of achieving meaningful and comprehensive reform, यानी कि जो आप यहाँ पे पहल ले रहे हैं हम उसका सहयोग करते हैं because आप लोग चाहते हैं कि जी हाँ, हमें कुछ मीनिंगफुल reforms लाने की आवश्यकता है। लेकिन इन्होंने साथ में यह भी कहा the current resolution demands much more serious, in depth and inclusive deliberation than was allowed by the movers of this text. आसान भाषा में कहूं तो india का यह मानना है कि हमें यहां पे bigger reforms यानी कि बड़े बदलावों की आवश्यकता है। यहां पर जो india के डेप्यूटी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं to United Nations mister R Ravindra, उनके द्वारा एक बहुत ही बेहतरीन स्टेटमेंट दिया गया। इन्होंने यहां पर कहा कि आज से लगभग 12-13 साल पहले की बात है, india ने जब सिमिलर रेजोल्यूशन को मूव करने की बात करी थी उस टाइम पे UN के परमानेंट मेंबर्स ने हमें कहा कि ये छोटे-मोटे रेजोल्यूशन, छोटे-मोटे reforms आपको पेश नहीं करने चाहिए, और india ने कहा कि आज वही चीज हो रही है, लेकिन आज वही वाले जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो इस रेजोल्यूशन को यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए, इन्होंने कहा when a group of pro reform member states including India had moved a similar initiative nearly a decade ago which also called for an improvement in the working methods of the council, we were accused of promoting a piecemeal approach to UNSC reform. I think ये काफी सही बात कही गई है कि जब हमने किया तब तो आपने गलत कहा, लेकिन आज जब कोई और देश कर रहा है, आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं, तब आपको इसमें गलतियां नजर नहीं आ रही हैं। बाय the way, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा कि india के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं UN को, उनका नाम क्या है, प्लीज बताइए कमेंट सेक्शन में। इसके बाद बल्कि इन्होंने एक और चीज कही, इन्होंने कहा कि it is therefore ironical, कि ये बड़े मजे की बात है that the same set of member states who argue vociferously against piecemeal reform are today themselves supporting a piecemeal initiative which ignores the root cause of the problem. यानी, यानी कि ये कह रहे हैं कि india बेसिकली कह रहा है कि आप लोग जो हैं प्रॉब्लम की जड़ तक नहीं जा रहे, जो प्रॉब्लम है उसको आप लोग नहीं उखाड़ रहे, आप केवल एक छोटा सा इनिशिएटिव ले रहे हैं, you are only taking a piecemeal initiative. And इन्होंने उसके बाद एक और चीज कही, एक तरीके से फटकार लगाई पश्चिमी देशों को ये कहते हुए, we therefore hope that the other piecemeal efforts focusing on aspects of category of membership and working methods of the council would be treated without any double standards and with a similar yardstick in the future. कि आगे जाकर के, भविष्य में जाकर के आप लोग डबल स्टैंडर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे और सिमिलर यार्डस्टिक पे अगर कोई और देश भी यहाँ पे कोई रेजोल्यूशन लेकर आता है उसको भी यहाँ पे ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए। I think काफी अच्छी बात कही गई है। एंड फाइनली इन्होंने एक और बात कही, जहां पर इन्होंने एक बार फिर से जो पी फाइव मेंबर्स हैं उनकी veto power के ऊपर बहुत चिंता जताई। रविंद्रा जी ने कहा all five permanent members have used the veto power to achieve their Respective political ends. In fact इन्होंने ये भी कहा कि ये जो इनकी veto power है इसको लेकर UNGA कुछ चाहे भी तो नहीं कर सकती, because the P5 have a veto over the veto. यानी कि मान लीजिए कल को कोई रेजोल्यूशन UNGA के द्वारा स्पॉन्सर किया जाता है, उसको पेश किया जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी P5 उस veto के ऊपर भी veto कर सकते हैं, यानी कि जो बाकी कंट्रीज हैं उनके पास तो यहां पर किसी प्रकार की कोई भी पावर नहीं है। बल्कि इन्होंने साथ में कहा, as rightly called out by our African brothers, it goes against the concept of sovereign equality of states and only perpetuates the mindset of Second World War. इन्होंने कहा कि जिस तरीके से दूसरे विश्व युद्ध के टाइम पे कहानी चल रही थी, लगभग सिमिलर कहानी चल रही है, आप लोग सोवरेनिटी के खिलाफ जा रहे हैं और वो वाला आप लोग माइंडसेट लेके बैठे हैं कि जो जीता सारा सामान उसी का, यानी कि to the victor belong the spoils. इन्होंने कहा कि इस माइंडसेट को आज हमें बदलाने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। फिर इन्होंने एक सजेशन दी कि या तो सभी नेशंस को इक्वल ट्रीट करो in context of voting rights, और else the new permanent members must also be given the veto. ये वाला प्रस्ताव india के द्वारा यहां पे रखा गया है। तो दोस्तों काफी बड़ी बात है जो कि हमारे जो इंडियन रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा UN में कही गई है। एंड आई थिंक ये बिल्कुल सही बात भी है, because UN as an institution जितना कमांडिंग होना चाहिए, जितना पावरफुल होना चाहिए, उतना पावरफुल नहीं है, बल्कि इट हैज एक तरीके से गुलाम बन चुका है P5 मेंबर स्टेट्स का, जो कि अपनी मर्जी से इसको अपने हिसाब से चलाने की कई बार कोशिश करते हैं। अगर आपको बताऊं कि रशिया और यूएसए के द्वारा इतनी बार इस P5 में veto power का इस्तेमाल हो चुका है कि उसकी डॉक्यूमेंटेशन करनी भी नियरली इम्पॉसिबल है, और कभी भी ये लोग अपना कारण बताते नहीं है कि क्यों ये लोग बेसिकली veto power का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि india के द्वारा जो दिए गए reforms हैं क्या वो सही हैं या ज्यादा रेडिकल हैं? अपनी राय डेफिनेटली हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। आने से पहले बताना चाहूंगा Unacademy का जो ऑफर है दोस्तों उसको थर्टीएथ अप्रैल तक एक्सटेंड किया गया है, जिसमें कि अगर आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हैं तो आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। ये वाले आपको दाम यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। इसके साथ ही में आपको UPSC की प्रीलिम्स बुकलेट्स भी ऑफर करी जाएंगी अगर आप लोग इस कोर्स को परचेज करते हैं। अगर आप कोई भी एक साल या उससे अधिक का कोर्स परचेज करते हैं तभी आपको ये वाली बुकलेट्स अवेलेबल करवाई जाएंगी। साथ ही में आपको ये वाले बैचेस उपलब्ध करवाए जाएंगे और आपको आइकॉनिक में आपको study planner, mains answer writing practice और पर्सनल कोच भी अवेलेबल करवाया जाएगा। इसके अलावा Unacademy के कॉम्बैट में आप लोग हिस्सा ले सकते हैं on this coming Sunday using the code ANIUPSC. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.